नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 20 दिसंबर। चले जाते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को। Intelligence Bureau में ग्रेजुएट के लिए ACIO की 2000 भर्ती। गृह मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले Intelligence Bureau ने assistant central intelligence officer grade 2 executive परीक्षा 2020 का नोटिफिकेशन जारी किया है। ACIO की 2020 वैकेंसी निकाली गई है। इनमें 989 वैकेंसी अनारक्षित है। 113 EWS, 417 OBC, 360 SC, 121 ST के लिए अनारक्षित है। इच्छुक उम्मीदवार www.mha.gov.in या फिर www.ncs.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तारीख 9 जनवरी 2021 है। स्कूल और कोचिंग खोलने से पहले इन शर्तों का करना होगा पालन। बिहार सरकार ने 4 जनवरी 2021 से अपर क्लास के स्कूल और कोचिंग संस्थान खोलने का फैसला सुनाया है। क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में यह निर्णय पहले ही ले लिया गया है। हालांकि अब नियम कानून को साझा किया गया है। आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा जारी निर्देश के अनुसार स्कूल कॉलेज प्रबंधन मास्क और शारीरिक दूरी के नियमों का पालन कराएंगे। विद्यार्थियों के लिए अनिवार्य रूप से मास्क पहनना आवश्यक होगा। स्कूल कॉलेज रोटेशन में चलेंगे। आधे छात्र एक दिन आएंगे, आधे दूसरे दिन आएंगे। स्कूलों की भांति यही नियम सभी कॉलेज में भी प्रभावी होगा। इसके साथ ही बिहार के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों को शिक्षा विभाग की तरफ से शिक्षकों और छात्रों दोनों को मुफ्त मास्क दिए जाने का फैसला भी लिया गया है। Vaishali के बुद्धा स्तूप में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। गौतम बुद्ध के काल के गौरव का वर्णन करता बुद्धा स्तूप बहुत ही सुंदर और दर्शनीय है। अगर आप यहां घूमने जाए तो प्रयास करें कि सूर्योदय के समय पहुंचे। उस समय यहां का दृश्य सबसे सुंदर और मनोहर होता है। आप इस खूबसूरत सुबह को अपने कैमरे में भी कैद कर सकते हैं। यहाँ प्रवेश के लिए किसी तरह का शुल्क नहीं देना होता है। बाइक के लिए मनचाहा नंबर लेना हुआ सस्ता। बाइक के लिए मनचाहा नंबर लेना अब और भी सस्ता हो गया है। अब फैंसी और मनपसंद नंबर लगाने का शौक रखने वालों की जेब ज्यादा ढीली नहीं होगी। इसके लिए परिवहन विभाग ने मनपसंद नंबर के आधार पर शुल्क में भारी कमी की है। महज 5000 में आपको मनचाहा नंबर के लिए दावा किया जा सकता है। इसके बारे में जानकारी देते हुए परिवहन विभाग संजय कुमार अग्रवाल ने बताया है कि अब दोपहिया वाहनों में 0101, 0100, 0012, 1234 जैसे मनपसंद नंबर के लिए आधार शुल्क 20,000 रुपए कम लगेगा। पहले मनचाहा नंबर के लिए 35,000 रुपए देने पड़ते थे, मगर अब इसे घटाकर 15,000 रुपए कर दिया गया है। वहीं 0121, 0123 और 0151 आदि मनपसंद नंबर के लिए पहले 16,000 रुपए देने पड़ते थे, जिसे घटाकर अब 10,000 रुपए कर दिया गया है।
बिहार में 11 विभागों में चुनिंदा शिकायतों का तुरंत होगा निपटारा। सरकारी कामकाज के तरीके में तकनीकी बदलाव आ गई है। इसी में संचार माध्यम की बदलती तकनीक और बढ़ते प्रभाव के आसरे राज्य अब जनता की समस्याओं का निपटारा करना चाहती है। बिहार की नीतीश सरकार बेहद ही कम समय में समस्याओं का निपटारा ज्यादा प्रभावी ढंग से करने के लिए सोशल साइट्स को माध्यम बनाने जा रही है। इसके तहत फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन समेत अन्य किसी भी सोशल साइट पर मौजूदा सरकारी विभाग के पेज या बिहार सरकार के सरकारी पेज पर अगर कोई किसी समस्या को लेकर शिकायत करता है तो उसका समाधान तुरंत किया जाएगा। बिहार में कोरोना के मिले 700 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 712 मामले सामने आए हैं, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर 2,46,645 पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित टॉप 3 जिलों की बात करें तो राजधानी पटना में 288 नए मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही saran में 39 तो वहीं nawada में 35 मामले सामने आए हैं। बिहार लोक सेवा आयोग ने 27 दिसंबर को होने वाली परीक्षा स्थगित नहीं करने की कही बात। बिहार लोक सेवा आयोग ने 27 दिसंबर को होने वाली 66वीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन करने का फैसला लिया है, जिसमें 4 लाख से ज्यादा अभ्यर्थी शामिल होंगे। 600 से ज्यादा पदों के लिए आयोजित होने वाली इस परीक्षा में हजारों की संख्या में अभ्यर्थियों ने बिहार लोक सेवा आयोग को परीक्षा स्थगित करने और परीक्षा केंद्र में परिवर्तन का अनुरोध किया था, जिसे BPSC ने सिरे से खारिज कर दिया है और कहा है कि परीक्षा अपने पूर्व निर्धारित समय पर ही आयोजित होगी। बिहार लोक सेवा आयोग की 66वीं संयुक्त पीटी परीक्षा के लिए BPSC ने ऑनलाइन प्रवेश पत्र जारी कर दिया है। 1 जनवरी को नाव के परिचालन पर लगी रहेगी रोक। 1 जनवरी 2021 के अवसर पर भीड़ भाड़ वाले सभी स्थानों पर शांति व्यवस्था और विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए जिला दंडाधिकारी कुमार रवि और वरीय पुलिस अधीक्षक उपेंद्र कुमार शर्मा द्वारा संयुक्त आदेश जारी कर दिया गया है। 1 जनवरी को लेकर पर्याप्त संख्या में मजिस्ट्रेट, पुलिस पदाधिकारी एवं पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की गई है। अधिकारी ने भीड़ भाड़ वाले महत्वपूर्ण स्थानों पर वाहनों की पार्किंग एवं यातायात की सुचारू व्यवस्था करने का निर्देश ट्रैफिक SP को दे दिया है। 31 दिसंबर 2020 की रात्रि से ही होटलों, क्लबों, मंदिरों, पार्क के आसपास और भीड़भाड़ वाले स्थानों पर शांति व्यवस्था एवं विधि व्यवस्था बनाए रखने का सख्त निर्देश दिया गया है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे आलोकनाथ की। आलोकनाथ का जन्म 10 जुलाई 1956 को khagaria में हुआ था। आलोकनाथ ने अपने करियर की शुरुआत साल 1982 से फिल्म गांधी से की थी। उन्होंने हिंदी सिनेमा में हर तरह की भूमिका अदा की है। उन्हें सूरज बड़जात्या और राजश्री प्रोडक्शन की फिल्मों में अच्छे पिता का किरदार निभाने से हिंदी सिनेमा में बेहद प्रसिद्धि मिली, जिस कारण दर्शक भी उन्हें बाबूजी कहने लगे। बैलेट पेपर की जगह ईवीएम से चुनाव करवाए जाने पर लगी मुहर। पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है। वहीं चुनाव के आयोजन को लेकर आधिकारिक बयान जारी किया गया है, जिसके तहत पंचायत चुनाव में ईवीएम से ही चुनाव करवाया जाएगा। राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा पंचायत चुनाव कराए जाने और उस पर होने वाले लगभग 450 करोड़ के बजट के प्रस्ताव पर जल्द ही स्वीकृति मिल जाएगी।
आयोग की तरफ से पंचायत आम चुनाव को लेकर लगभग 300 करोड़ का बजट प्रस्ताव सरकार को भेजा गया है। इसमें माना जा रहा है कि 125 करोड़ की लागत से पंचायत आम चुनाव के लिए मल्टी पोस्ट ईवीएम की खरीदारी पर खर्च होगा। आधिकारिक सूत्रों की माने तो पंचायत चुनाव के लिए ईवीएम की खरीद पर उच्च स्तरीय स्वीकृति अनुमोदन मिल गया है। बिहार बोर्ड इंटर प्रैक्टिकल के एडमिट कार्ड हुए जारी। बिहार बोर्ड इंटर वार्षिक प्रायोगिक परीक्षा 2021 9 से 18 जनवरी 2021 तक निर्धारित की गई है। प्रायोगिक परीक्षा में शामिल होने वाले छात्र का एडमिट कार्ड आधिकारिक वेबसाइट seniorsecondary.biharboardonline.com पर जारी कर दिया गया है। एडमिट कार्ड 9 जनवरी 2021 तक अपलोड रहेगा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सभी शिक्षण संस्थान को कहा है कि प्रायोगिक विषयों की परीक्षा में शामिल होने वाले स्टूडेंट्स का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। परीक्षा के लिए निर्धारित तारीख 9 से 18 जनवरी तक की अवधि में केंद्राधीक्षक द्वारा निर्धारित तारीख और पाली में अपने एडमिट कार्ड में अंकित परीक्षा केंद्र पर परीक्षा देने हेतु सम्मिलित होना सुनिश्चित करेंगे। बिहार के शरद सागर ने अभिनेता बोमन ईरानी को जिताए 50 लाख रुपए। बिहार के सामाजिक उद्यमी शरद विवेक सागर को सदी के महानायक अमिताभ बच्चन ने कौन बनेगा करोड़पति के खास कर्मवीर एपिसोड में मशहूर अभिनेता बोमन ईरानी और इस साल के ग्लोबल टीचर प्राइज के विजेता महाराष्ट्र के रंजीत डिस्ले के एक्सपर्ट के रूप में बुलाया गया था। इस प्रेरणादायक एपिसोड में शरद सागर ने 50 लाख रुपए के सवाल का जवाब देकर इन्हें यह धनराशि जितवाई है। अक्टूबर महीने में शरद सागर को कौन बनेगा करोड़पति के इतिहास में देश के सबसे कम उम्र के एक्सपर्ट के रूप में आमंत्रित किया गया था। बिहार में लग्जरी ढाबा बनाने की शुरू हुई तैयारी। बिहार में नए पर्यटन नीति के तहत टूरिस्ट सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए पर्यटन विभाग तैयारियों में जुट गया है, जिसके तहत अब 4 लेन सड़कों के निर्माण के लिए लग्जरी ढाबा बनाने की तैयारी भी शुरू हो गई है। ऐसे में ढाबा में रहने के लिए कमरे भी बनाए जाएंगे और उसमें सारी सुख सुविधाएं भी मिलने वाली है। सबसे बड़ी बात यह है कि जमीन मालिक खुद ढाबे का निर्माण कर सकते हैं और सरकार इसके लिए 60% सब्सिडी देगी। पर्यटन विभाग के मंत्री जीवेश कुमार ने सरकार की नई पर्यटन नीति को लेकर अधिकारियों के साथ बैठक की और पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए रूपरेखा तैयार किया है। नीतीश सरकार ने बिहार में नए साल में 40 से अधिक नए शहरी निकाय बनाने की कही बात। बिहार में नए साल में शहरी निकायों की संख्या बढ़ाने का काम किया जा रहा है। शहरीकरण को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार इन निकायों के गठन का रास्ता पहले ही साफ कर चुकी है। ऐसे में जल्द 40 से 50 नए निकाय गठित हो सकते हैं। नए निकायों के बनने से राज्य में शहरीकरण की रफ्तार बढ़ेगी। नगर विकास एवं आवास विभाग के नए निकाय के लिए जिलों में प्रस्ताव मांगे थे। इन प्रस्ताव की जांच की जा रही है। सही मानक पर खड़े उतरने वाले प्रस्तावों को जल्द कैबिनेट की मंजूरी के लिए भेज दिया जाएगा। बिहार शहरीकरण के मामले में फिलहाल काफी पीछे है। यहां शहरीकरण का आंकड़ा महज 11% है, जबकि राष्ट्रीय औसत करीब 33% है।
नए साल में Darbhanga Airport का होगा अपना हैंगर। Darbhanga Airport का नए साल में अपना हैंगर होगा, जिसके बाद यहां दो विमान एक साथ खड़ी हो सकेंगी। हैंगर का कार्य अंतिम चरण में है, इसको लेकर तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। उम्मीद जताई जा रही है कि 6 जनवरी से हैंगर चालू हो जाएगा। इसके बाद विमान को हैंगर में खड़ा किया जा सकेगा। अब तक जो भी विमान Darbhanga Airport पर उतरती है वो रनवे पर ही उड़ान भरने तक खड़ी रहती है। इसके कारण Darbhanga Airport पर विमानों की संख्या बढ़ाने में परेशानी आ रही थी। हैंगर बन जाने के बाद दो विमानों को यहां पार्क किया जा सकेगा।
संजीव सिंघल बने बिहार के DGP. Bihar home guards and fire services के डीजी कम कमांडेंट संजीव कुमार सिंघल का तबादला हो गया है, जिसके बाद बिहार के डीजीपी की अतिरिक्त जिम्मेदारी उन्हें सौंप दी गई है। मिली जानकारी के अनुसार एसके सिंघल को स्थायी रूप से यहां का डीजीपी बना दिया गया है। बिहार सरकार की तरफ से इसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है।
किसानों के आंदोलन पर कृषि मंत्री ने दिया अपना बयान। बिहार के कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने बीते दिन सोनपुर जिला पहुंचकर दिल्ली बॉर्डर पर चल रहे किसान आंदोलन को लेकर अपना बयान दिया है, जिसके तहत उन्होंने किसान आंदोलन को दलालों का आंदोलन बताया है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि कुछ मुट्ठी भर दलाल लोग किसान बनकर आंदोलन चला रहे हैं, जबकि देश के किसान खुशहाल हैं और कृषि कानून किसानों के खिलाफ नहीं है। मंत्री ने कहा है कि देश में 5.5 लाख गाँव में किसान रहते हैं, लेकिन वहां कोई आंदोलन नहीं चल रहा है और वहां सभी खुशहाल हैं। इसके साथ ही उन्होंने यह भी आश्वासन दिया है कि देश के किसानों को अपना अनाज बेचने की आजादी मिली है, इससे कई लोगों को परेशानी हो रही है। सीएम ने नेचर सफारी के ग्लास ब्रिज का लिया जायजा। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक स्थल Rajgir में बन रहे नेचर सफारी के ग्लास ब्रिज का मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जायजा लिया, जिसके बाद उन्होंने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि आने वाले समय में यह ब्रिज पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र होगा। उन्होंने कहा कि पहले मैंने जू सफारी की रूपरेखा तैयार की, उसके बाद मुझे महसूस हुआ कि यहाँ की प्रकृति के बारे में जानने के लिए नेचर सफारी का निर्माण होना चाहिए और मैंने फिर इस नेचर सफारी का निर्माण शुरू कराया। उन्होंने कहा कि खासकर युवा नेचर के बारे में आकर जान सकेंगे। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि घने जंगलों में है, इसीलिए सुरक्षा की समुचित व्यवस्था कराई जाएगी। आपको बता दें कि जू सफारी और नेचर सफारी जंगलों के बीच गया और nalanda जिले के बीच में है। रांची पहुंचे तेजस्वी ने सरकार पर साधा निशाना। बिहार विधानसभा चुनाव के बाद पहली बार बीते दिन तेजस्वी यादव अपने पिता लालू प्रसाद यादव से मिलने रिम्स पहुंचे। इतना ही नहीं, इस दौरान तेजस्वी के पीए समेत एक अन्य शख्स भी मुलाकात करने पहुंचे थे। इस दौरान तेजस्वी यादव ने नीतीश सरकार पर भी निशाना साधा, जिसके तहत उन्होंने कहा कि बिहार में दिन दहाड़े अप्रिय वाक्य बढ़ते जा रहे हैं, सरकार पूरी तरह से विफल नजर आ रही है। चुनाव के समय भी हम कहते हैं कि Nitish Kumar थक चुके हैं।
राजद हारी हुई सीटों पर हार की करेगी समीक्षा। चुनाव परिणाम के आए हुए महीने भर से ज्यादा का समय हो चुका है। हालांकि चुनाव परिणाम में इस बार बिहार की जनता ने राजद को सबसे बड़ी पार्टी के रूप में चुना था। हालांकि इसके बावजूद महागठबंधन सरकार बनाने में सफल नहीं हो पाई, जिसके बाद अब राजद हारी हुई सीटों पर हार के कारणों का पता लगाने में जुट गई है। इसके लिए पार्टी के सभी विधायक, हारे हुए प्रत्याशियों और सभी जिलों के पार्टी अध्यक्ष की एक बैठक बुलाई गई है। 21 दिसंबर को होने वाली इस बैठक में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव और प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह चुनाव में हार के कारणों की समीक्षा करेंगे। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख का अपना ही एक खास महत्व है। आज ही के दिन साल 1955 में भारतीय गोल्फ संघ का गठन हुआ था। महान कवि बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने 1876 में राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम की रचना आज ही के दिन की थी। भारतीय गेंदबाज जासू पटेल ने 1959 में कानपुर में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 69 रन देकर 9 विकेट आज ही के दिन लिया था। भारत और यूरोपीय संघ के बीच 1993 में ब्रेसलेस में सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किया गया था। 36 रन पर ढेर हुई टीम इंडिया ने दर्ज किया टेस्ट इतिहास का सबसे शर्मनाक रिकॉर्ड। भारतीय टीम को पहले टेस्ट मैच में हार का सामना करना पड़ा है। शनिवार को शुरू हुए मैच में ऑस्ट्रेलियाई टीम के पास आसान 90 रनों का लक्ष्य था, जिसको टीम ने 2 विकेट के नुकसान पर आसानी से पार कर लिया और टेस्ट सीरीज का पहला मैच अपने नाम दर्ज किया। वहीं भारतीय टीम ने मैच के दौरान अपना अब तक का सबसे शर्मनाक रिकॉर्ड दर्ज किया है। दूसरी पारी की शुरुआत में भारतीय टीम मात्र 36 रन पर ही सिमट गई और ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी ने आसान सा लक्ष्य प्राप्त किया। सुशांत सिंह राजपूत मामले में समन भेजे जाने के बाद करण जौहर ने मांगा कोर्ट से समय। सुशांत सिंह राजपूत मामले में एनसीबी के हस्तक्षेप के बाद कई बॉलीवुड हस्तियों की परेशानी बढ़ गई है। वहीं इस मामले की जांच के तहत फिल्म निर्माता करण जौहर और अभिनेता सलमान खान को muzaffarpur सीजेएम की तरफ से समन भेजा गया था। हालांकि मिली जानकारी के अनुसार कोर्ट में सलमान खान और करण जौहर की तरफ से जवाब दाखिल करने के लिए समय की मांग की गई है। वहीं अन्य सभी नामजद हस्तियों के अधिवक्ताओं ने कोर्ट में अपना जवाब दाखिल कर दिया है। मामले में व्यवहार न्यायालय के एडीजे प्रथम ने सुनवाई की। सुनवाई के दौरान संजय लीला भंसाली, एकता कपूर, भूषण कुमार, साजिद नाडियावाला और दिनेश विजयान की तरफ से उनके अधिवक्ताओं ने जवाब दाखिल कर दिया है। व्हाट्सएप पर अब आसानी से पता करें आपको किसने किया ब्लॉक। कई बार हमारे सामने ऐसी सिचुएशन आ जाती है जब हम किसी को या कोई हमें व्हाट्सएप पर ब्लॉक कर देता है। अगर आपको भी लगता है कि किसी ने व्हाट्सएप पर आपको ब्लॉक कर दिया है तो हमारी बताई गई ट्रिक के जरिए यह दुविधा दूर हो जाएगी। अगर आप ब्लॉक हुए हैं तो सबसे पहले चीज जो आपको करनी है वो उस कॉन्टैक्ट का लास्ट सीन और प्रोफाइल पिक्चर चेक करना है। ब्लॉक करने पर व्यक्ति का ऑनलाइन स्टेटस, लास्ट सीन और डीपी दिखनी बंद हो जाएगी। जब आप किसी को व्हाट्सएप मैसेज भेजते हैं तो रिसीव होने पर मैसेज के नीचे डबल टिक बन जाता है। हालांकि ब्लॉक करने वाले व्यक्ति को हमारा मैसेज पहुंचता ही नहीं है।
अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 19 दिसंबर को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 48,710 रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 49,710 रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो 67,900 रुपए था। इसके अलावा राजधानी पटना में पेट्रोल की कीमत 86.32 रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल 79.10 रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है लवली सिंह, लव कुमार, असलम राज, चंदन यादव, अरविंद पंडित, संतोष कुमार, खुशबू कुमारी, धीरज कुमार, ललन श्वेता रॉय, ललित कुमार, करीम कुमार, दीपू कुमार, नेहा कुमारी, विक्रम राज, योगेंद्र कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार बिहार में 4 जनवरी से स्कूल समेत सभी शिक्षण संस्थान खोलने का फैसला सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।